इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें, हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए अगर हम इनपुट डिवाइस की बात करें, तो इनपुट डिवाइस होता है, जिससे हम कंप्यूटर को इनपुट पास करते हैं, अगर हमें कुछ भी टास्क परफॉम कराना है, तो पहला इनपुट डिवाइस हो गया हमारा कीबोड, ठीक है, सेकेंड इनपुट डिवाइस ह हो गया हमारा स्केलर इसके अलाबा भी अभी बहुत इंपूट डिवाइस है तो हम यहां पर सक्ट्रा कर दे रहें तो यह जितने भी इंपूट डिवाइस की बात हमने की इनका यूज करके हम कंप्यूटर सिस्टम को इनपूट पास करते हैं और जो भी टास्क हम पर्फॉर्म कराना चाहते हम यहीं पर एसाइन करते हैं तो कंप्यूटर करता है ठीक है अब बात करते हैं सीप्यू की सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट की इसका सबसे पहले तीन पार्ट होता है एक होता घृत होता है assy recreate और यह होता है लित्माटिक उनिट जो कि जोड़ घटाव गुनाभाग करने के काम में अगर हम मेर्य की बात करें तो अगेयन इसे लिखा गया है एक होता है राइम आर याग biscuit होता है और एक होता है Yoga Dish को यहां पर आप जो रेम और डेख पा रहा है यह प्राइमरी मिमरी और हॉल कर दिस्क हो गया हमारा सस्पा इन्दर आप देखेंगे को खोल के अब आपको यह सभी जिए दिक जाएंगी वहां पे अब बात करते हैं आट पूट डिवाइस जहां पे हमें कुछ result देखता है जैसे पहला आउटपूट्ट डिवाइस हमारे computer system में होता है monitor जहाँ हम result देखते हैं second हो गया speaker कि इस्पिकर भी आउटपूट डिवाइस है क्योंकि वहाँ पे भी हमें आउटपूट मिलता है तो भी हम गाना अप्ले करते हैं हो सुनाय देता है हमें फिर हो गया प्रिंटर जिसका र्र mıs कि जिसका उस प्रिंट आउट निकालने के लिए किअ जाता तो अउट्पुट डिवाइस जहां से उट्पूड बहार आता है वो हो गया output device, input device जहां से हम computer को input देते हैं जैसे keyboard, mouse, scanner वो हो गया input device, CPU, CPU का 3 part होता है main part, CU, memory, ELU, memory को भी again 3 part में बाटा गया है अगर आप input device के बारे में detail में जानना चाहते हैं तो separate video मैंने बनाया है, description में link मिल जाएगा उपर i button में भी मिल जाएगा, CPU के बारे में भी अगर आप जानना चाहते हैं बढ़िया से theory के साथ, तो इसका भी link मैं description में provide कर रहा हूं और output device के बारे में भी अगर आपको जानना है, तो हम आपको link दे रहे हैं description में आप इन सभी के बारे में बढ़िया से जान पाएंगे, अलग-अलग video देखने के बाद तो इस video में जितने भी components थे, यहाँ पे आप figure में देख पा रहे हो computer के यह हो गया हमारा monitor, उसके बाद यह हो गया keyboard, और इधर हो गया हमारा CPU इस figure में जितने components है इतने ही components मैंने आपको यहाँ पे बताएं, इस CPU के अंदर अगर आप जाकेंगे तो यह सभी चीज़े आपको मिल जाएगी, उमीद करते हैं आपको video पसंद आया हो, अगर आया हो तो like करिए, share करिए, चानल पे नहीं सब्सक्राइब कर दीजे,